Chapter 2 Polynomials का एग्जाम्पल नंबर 3 सॉल्व करते हैं। Check whether minus two and two are zeros of the polynomial x plus two. देखो क्वेश्चन के अंदर ना हमें एक पॉलिनोमियल दे रखा है x plus two और हमने चेक करके ये बताना है कि क्या माइनस टू और टू ये वाले जो दो नंबर्स हैं ये इस पॉलिनोमियल के जीरोस हैं या नहीं। तो पहले माइनस टू के लिए चेक करेंगे और उसके बाद फिर प्लस टू के लिए चेक करते हैं। चलो आंसर पे आते हैं। देखो आंसर में सबसे पहले तो जो आपको पॉलिनोमियल दे रखा है आप उस पॉलिनोमियल को लिखोगे। जो भी आपको पॉलिनोमियल दे रखा होगा ना उससे आपने p of x से रिप्रेजेंट कर देना है। अब पहले हम चेक कर रहे थे माइनस टू के लिए, तो उसके लिए put x is equal to minus two. Polynomial में जहां जहां पे x है ना, x की जगह पे आपने माइनस टू पुट करके सिंप्लीफाई करके देखना है कि जीरो आता है या नहीं। तभी हमने लिखा है put x is equal to minus two. देखो x की जगह पे माइनस टू पुट किया, यहां पर भी x की जगह पे माइनस टू पुट किया, ये वाला plus two as it is. अब माइनस टू और प्लस टू आपस में एक दूसरे को कैंसिल आउट कर लेंगे तो रिजल्ट आ रहा है जीरो। तो पॉलिनोमियल की वैल्यू माइनस टू पे जीरो आ रही है, इसका मतलब minus two is a zero of given polynomial. अगर वैल्यू पुट करके सॉल्व करने के बाद जीरो आ जाता है ना, तो इसका मतलब वो वाला नंबर जिस नंबर को आपने पुट किया था वो नंबर इस पॉलिनोमियल का जीरो है। तो लास्ट में आप लिखोगे since p of minus two is equal to zero, क्योंकि पॉलिनोमियल की वैल्यू माइनस टू पुट करने पे जीरो के इक्वल आ रही है, therefore minus two is a zero of p x. इसलिए माइनस टू ये वाला जो नंबर है वो हमारे पॉलिनोमियल का जीरो है। अब सेकंड पार्ट पे आते हैं। सेकंड पार्ट में हमने x is equal to two के लिए चेक करना था, तो पहले तो दोबारा से आप पॉलिनोमियल को लिखोगे p x is equal to x plus two. अब क्योंकि हमने टू पे चेक करना है ना, तो आप लिखोगे put x is equal to two. Polynomial में जहां जहां पे x है, x की जगह पे आपने टू पुट कर देना है। अब देखो two plus two is equal to four. Two put करने पे वैल्यू जीरो नहीं आती है बल्कि फोर आती है। अगर जीरो के अलावा कोई भी और नंबर आए ना, तो इसका मतलब जो हमें नंबर दे रखा है वो पॉलिनोमियल का जीरो नहीं है। अब यहाँ पे जीरो तो आ नहीं रहा, पिछली बार तो जीरो आया था ना, लेकिन अब की बार तो यहाँ पे जीरो के अलावा कोई और नंबर आ रहा है। तभी आप अगले स्टेप में लिखोगे since p of two is not equal to zero, क्योंकि पॉलिनोमियल की वैल्यू टू पुट करने पे जीरो के इक्वल नहीं आती है, therefore two is not a zero of p x. इसलिए ये वाला जो नंबर है ना टू, वो हमारे पॉलिनोमियल का, वो हमारे पॉलिनोमियल का जीरो नहीं है।
तो माइनस टू पुट करने पे वैल्यू जीरो के इक्वल आ रही थी। P of minus two, minus two put करने पे पॉलिनोमियल की वैल्यू जीरो के इक्वल आ रही थी, इसलिए माइनस टू हमारे पॉलिनोमियल का जीरो था। लेकिन x की वैल्यू टू पुट करने पे जीरो नहीं आता, कोई और नंबर आता है। इसका मतलब जो टू है प्लस टू जो है वो हमारे पॉलिनोमियल का जीरो नहीं है, नॉट अ जीरो है। शेर की तरह पूरी ताकत से तैयारी करनी है एग्जाम की।
See you in the next video. All the best.